अप्रेल में शुरू होगी फिल्म दबंग टीन की शूटिंग फिर से साथ नजर आएंगे सलमान खान और सुनाक्षी बलेवुड दबंग और दबंग दो के बाद एक बार फिर से सलमान खान और सुनाक्षी सिनहा तीसरी बार एक साथ बड़े परदे पर सीरीज की अगली फिल्म में भी दिखाई देने वाले हैं भारत की शूटिंग खत्म करने के बाद सलमान खान दबंग टीन की शूटिंग के लिए पूरी तरह से तयार हैं इसी साल अप्रेल महीने में फिल्म की शूटिंग शूरू होने की खबरे पहले भी आ चुकी हैं सलमान खान और सुनाक्षी सिनहा उस से पहले शनिवार रात एक शादी समारों में साथ देखे गए सल्मान खान ब्लाक याजूल ड्रेस के साथ ब्राउन लेदर जैकेट पहने देखे वही सुनाक्षी सिनहा स्काई ब्लू कलर की शरारा ड्रेस में बहुत ही कूपसूरत लग रही थी सुनाक्षी सिनहा इस शादी समारों में अपनी मापूनम सिनहा के साथ पहुँची थी सुनाक्षी सिनहा और उनकी माँ कैमरे को देख स्माइल भी करती दिखी फिल्म की बात की जाए तो दबंग तीन में सल्मान खान फिर अपने वहीं चुल बुल पांडे के दबंग अवतार में नजर आएंगे और सुनाक्षी सिनहा उनकी पतनी के किरदार में देखेंगी फिल्म में नेगेटिव शेड के किरदार के लिए कन्नट डेक्टर सुद्धीप के नाम की चर्चा है तो वहीं से एक इंद नेगेटिव रोल में जगपती बाबु के नाम की चर्चा है दबंग टीन को प्रभुदेवा डॉयरेक करेंगे और पिछली दो फिल्मों की हीत है हर बाजखान फिल्म के प्रोडियूसर होंगे इन दिनों सल्मान खान अपनी आने वाली फिल्म भारत में बिजी है फिल्म में सल्मान खान के साथ कट्रीना क्याइप, तबू, दिशापटानी, जैकी श्रॉप और सुनील ग्रोवर भी है सल्मान खान इसके बाद दबंग टीन की शूटिंग करेंगे माना ये जा रहा है कि फिल्म इस साल के अंतक पूरी कर ली जाएगी इस से पहले सुनाक्षी सिनहा दबंग टीन के जल्द शूरू होने की खबर पर अपनी खुशी जता चुकी है अब देखना होगा कि फिल्म अब आती है